आज मैं और अवनिश, माई सन, हम लोग लोग खेल रहे थे और अवनिश ने जैसे ही रियलाइज किया कि वो गेम लूज कर रहा है और उसने बोला मुझे नहीं खेलना है मुझे समझ आ गया कि क्या हो रहा है और तभी मुझे चांस मिला लाइफ का बहुत इंपोर्टेंट लेशन इंट्रोडूस करने का that is handling failure सबसे पहले मैंने उसके feelings को acknowledge किया कि it's okay to be sad उसके बाद मैंने उसको समझाया कि failure life में बहुत normal है and it's a part of life and learning उसके साथ मैंने उसको examples दिये उसके role model के footballer Ronaldo और Macy जब उन्होंने game lose किया then he understand is how fell सब लोग होते है then I shared my personal experience जब मैं fell हुई और मैंने उसको कैसे turn किया इसके बाद मैंने आउनिश को एक question पुचा आउनिश, did you enjoy the game? वो तुरंत happily बोला yes mama, I did तो मैंने उसको बोला कि see, ये process important है ये time important है जो हमने साथ में spend किया game खेलते वक्त, वो मज़ा था the same way हम अपने बच्चों को ये बता सकते है कि process बहुत important है उनके efforts को हमको acknowledge करना है जब हम failure समझा रहे है इसके बाद मैंने उसको बुचा आगे क्या? तो उसने तुरंत जवाब दिया ममा, next time मेरे पास strategy है आपको हराने का and I will win so this is how हम ये important life lesson बच्चों को बहुत easily समझा सकते है आपने अभी तक अपने बच्चों को handling failure इंट्रोडूस किया या नहीं और कौन से तरीके से किया do let me know in the comment section